गिद का नाम सुनते ही लोगों की दिमाख में सड़े गले कारकस आने लग जाते हैं जिन में मूँ फसाय गिद खाते रहते हैं अगर कारकस ना मिले तो ये हड्डियों को खाकर भी अपना काम चला लेते हैं लेकिन क्या आप ये जानते हुई ये नेचर के सफाई करमचारी अपने पैरों पर पेसाब और पोटी करते हैं लेकिन अब सवाल ही है कि इन्हें और कई जगे नहीं मिली जो बगएर सोचे पैरों को इसोचाले बना लिया देखे इनकी इन हरकतों के पीछे वज़य ये है कि जब ये कारकस पर बैठते हैं तो कारकस में मौझूद गातक बैक्टीरियाज और वायरसिज इनके पैरों पर लग जाते हैं लेकिन गिद की पोटी और पेसाब में ऐसी प्रोपर्टीज होती हैं जो कि इन सभी वायरसिज और बैक्टीरियाज को तुरंद खत्म कर देती हैं इसलिए अपने पैरों पर पेसाब करते हैं और इसका एक और फाइदा है कि जब ये पानी में या और कहीं जाते हैं तो डिजीज स्प्रेड भी नहीं होती और आपको ये गर्मियों में ठंडे रहने के लिए भी अपने पैरों पर पेसाब करते हुए देख जा सकते हैं